नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नए रोमेंटिक वीडियो में दोस्तों, क्या आप किसी स्त्री या पुरुष को देख के ये बता सकते हैं कि वो आपसे शारिरिक संबनाना चाहता है या नहीं? अगर नहीं, तो आज हम आपको ऐसे साथ संकेद बताने वाले हैं, जिससे महिलाई ये बताती हैं कि बहुत शारिरिक संबनाने के लिए इच्छोख है बहुत सी महिलाई कुछ ऐसे संकेद देती हैं जिनसे पता लगता है कि बहुत शारिरिक संबनाना चाहती है और साइंस ने यह भी साबित किया है कि पुर्शों के मुकाबले इस तरिया में ज़्यादा कामुकता होती है हाला कि महिला ये कामुकता है इसकी पहचान आसानी से नहीं किजा सकती है तो चलिए आज हम आपको वो साथ इशारों के बारे में बताएंगे जिससे महिला आपसे शारीक सम्मद बनाने में इच्छोख है ये आप समझ सकते हो तो सबसे पहला संकेत है जब तेज सासे लेने लगे दोस्तो जब महिलाओं को शारीक सम्मद बनाना होता है तो वो तेज सासे लेकर ये बताने की कोशिश करती है कि वो सेक्स के लिए इच्छुक है वो ऐसा करने में अपने पार्टनर को संकेत देती है ऐसे में आपको यह इशारा समझना चाहिए क्योंकि हर महिला सेक्स के लिए सीधे तौर पर अपने पार्टनर से नहीं बोल सकती है अगर आप रिलेशन्शिप में हैं और आपकी पार्टनर आपसे गले मिलकर तेज सासे लेने लगी है तो समझ जाईए कि वो आपके साथ शारिरिक सम्मंद बनाना चाहती है अब दूसरा संकेत है जब महिलाएं अपनी होटों से खेलने लगी दोस्तों कई महिलाएं जब अपने होटों को चबा कर उनसे खेलती है तब वो अपने पार्टनर को यह बताने की कोशिश करती है कि वो शारिरिक सम्मंद बनाना चाहती है ऐसी महिलाएं कामातूर होती है जब भी उन्हें सेक्स की जरूरत होती है तो वो ऐसे इशारे करके लोगों को संकेन देती है अब जिनको यह संकेत समझ में आ जाता है वो लोग तो सफल हो जाते हैं उनसे सेक्स करने के लिए और बाके तो वैसे ही बैठ जाते हैं तीसरा संकेत है जब अपने वो बालों से खेलने लगे बहुत सी महिलाएं जब अपने बालों से खेलती है तब वो यह संकेत देने की कोशिश करती है कि वो प्यार में है जब महिलाएं अपने बालों को खोलती है और अपने बालों को ठीक करने लगती है तो वो उस समय इशार कर रही होती है कि वो संभोग करने के लिए इच्छोख है हाला कि यहां भी सोचना जरूरी है कि जब भी कोई मैला अपने बालों से खेल रही है तो यह जरूरी नहीं कि वो शारिरिक संबंद के लिए ही बना रहे हो इसका मतलब यह भी हो सकता है कि वो आप से प्यार करती हो त दोस्तों जब कोई महिला किसी को पसंद करती है तो वो इशारों में अपनी बात कहती है इसके विपरीद पुरुष अपने प्यार का इजहार खुल के करते हैं लेकिन हर महिला खुल कर अपने प्यार का इजहार नहीं करती है हाला कि वो कही इशारे जरूर देती है यदि कोई महिला आपसे बातचीत करते हुए बार-बार आपके करीब आ रही है तो आपको छोने की कोशिश कर रही है तो समझ जाईए कि वो आपको पसंद करती है और जल्द ही आपको लेने में मूड में है तो दोस्तों अगला संकित है जब अपने शरीर को वो टच करने लगे दोस्तों जब भी कोही महिला अपने हातों और पेरों को रगड़ती है या सहलाती है या बार-बार आपकी तरफ देखते हुए अपने शरीर पर हात फेरती है तो समझ जाए कि वो आपने आपको आमंत्रित कर रही है बहुत सी महिला है अपनी गर्दन पर या अपनी बाहों प हात फेरती है ऐसा करके वो यह संकेत देती है कि वो आपको पसंद करती है और आपके साथ टांगे पहलाने में इच्छुक है दोस्तों अगला संकेत है जब आखोई आखों में वो आपसे बात करने लगे दोस्तों महिलाओं को अपनी बात कहने का सबसे अच्छा तरीका होत यहां अपने बालों के साथ खेल रही है तो इसका मतलब है कि वो आपको चाहती है महिला है आखों में आखे डाल कर बहुत सी बाते कह जाती है जिसकी समझ आपको होनी चाहिए ऐसी महिला है देर तक आपकी आखों में आखे डाल कर देखती है और एक अलगी अंदाज में अप अपने कानों में आकर गुबाते करे दोस्तों कानों में आकर बात करना किसी तरह का आमंतरन तो नहीं होता है लेकिन जब कोई मैला अपने कानों में आकर सिक्सी अंदाज में धीर इसे बात करने लगे तो इसका मतलब आपको आमंतरित करना ही होता है वह आपको ऐसा करके संकेत देती है कि वो आपको पसंद करती है दोस्तों अगला संकेत है संकेतों को ज्यादा गलत ना समझे दोस्तों कोई भी संकेत जो होता है तो वो हर वक्त इसी तरह से दिया जाए ऐसा कोई जरूरी नहीं होता है लेकिन ये ज्यादा तर यूज के लिए किया जाने वाले संकेत है जिसके वज़े से आप समझ सकते हो कि महिला आपको पसंद करती है या नहीं करती है और वो आपको सेख्स के लिए आमंद्रित कर रही है या नहीं कर रही है तो दोस्तों ये थे कुछ इशारे जिनके बारे में आपको जानना शायद जरूरी था तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा या आप हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर अच्छा लगा होगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिलकुल भी न भूलिए धन्यवाद दोस्तों